अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद नदीम और आप देख रहे हैं the knowledge mixture Nadeem YouTube channel. तो दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि जो भाई बाइकिया की राइड उनको आती है और वो स्टार्ट करना भूल जाते हैं तो वो इस सूरत में क्या करें। तो दोस्तों, सबसे पहली जो बात है, कुछ भाई ऐसा करते हैं कि राइड उनको आती है, वो स्टार्ट करना भूल जाते हैं और जो है कस्टमर की ड्रॉप ऑफ पे चले जाते हैं। वहाँ जाके देखते हैं कि यार मैंने तो राइड स्टार्ट ही नहीं की, तो अब क्या करूँ। तो दोस्तों, इस सूरत में आपने जब आपको राइड आती है तो कस्टमर का वॉलेट भी शो होता है और साथ जो है जितना आपका किराया बनना होता है एस्टीमेट वसूली भी साथ शो होती है। तो सिंपली सी बात है, आपने जो है कस्टमर से वो वसूली जितनी आ रही ऊपर उतना आपने उससे किराया ले लेना है, तो राइड आप एंड कर सकते हैं। और कुछ भाई राइड इस तरह एंड करते हैं कि कस्टमर जब आपको किराया दे के चला जाता है तो आप राइड स्टार्ट कर लेते हैं। राइड स्टार्ट करने के बाद आप भाई करते हैं क्या है कि दो तीन किलोमीटर चला के राइड एंड कर देते हैं, भी चलें हमारी राइड जो है वो बोनस में शामिल की जाए। तो दोस्तों, वो राइड का तो पता तब भी चलता है जब टाइम आता है कि राइड वेरीफाइड होगी या नहीं होगी। तो दोस्तों, इस सूरत में आपको तीन नुकसान का सामना कर पड़ करना पड़ सकता है। तीन नुकसान आपको हो सकते हैं। तो दोस्तों, राइड स्टार्ट करने के सबसे पहला जो नुकसान है वो ये है कि राइड तो आपने स्टार्ट कर ली, दो तीन किलोमीटर के जाके आपने एंड कर दी, तो उसका आपको बैकिया को कमीशन देना पड़ेगा। तो पहली तो ये बात होगी, ये आपको नुकसान होगा। और दूसरा नुकसान ये होगा कि कस्टमर जब आपको वो राइड निकालेगा जो आपने चला के एंड की है, तो वो देखेगा कि यार किराया तो कम बन रहा है और उसने मुझसे ज़्यादा पैसे ले लें। तो वो इस सूरत में देखेगा यार किराया कम बना है, तो वो कंप्लेन भी आपकी कर सकता है कि ये राइड जो है किराया कम बना और राइडर मुझसे ज़्यादा पैसे ले गया। तो इस सूरत में अगर वो कंप्लेन कर देता है तो आपको पेनल्टी पड़ सकती है। तो जो तीसरा नुकसान है वो ये है कि आपको कस्टमर इस सूरत में वन स्टार ही रेटिंग देगा, जिससे आपकी रेटिंग गिर जाएगी। ये तो तीन नुकसान आपको मैंने बता दिए हैं। तो अब मैं बात करूंगा कि जिस तरह मैं बता रहा हूँ, आपने राइड इस तरह एंड करेंगे तो आपको तीन फ़ायदे होने वाले हैं। वो तीन फ़ायदे कौन से हैं? चलें जी, मैं वो भी आपको बताता हूँ। वो तीन फ़ायदे ये हैं कि आपने जब राइडर से वसूली कर ली है, आपने राइड को जो है, राइड को कैंसिल कर देना आपने। राइड को कैंसिल करेंगे तो राइड कैंसिल करने के आपको कैंसलेशन चार्जेस भी मिलेंगे। एक तो फ़ायदा आपको ये हो गया। और जो दूसरा फ़ायदा है वो ये होने वाला है कि जो आप राइड स्टार्ट करते करके आपको जो है बैक कमीशन देना पड़ेगा, वो भी आपको इधर से कमीशन नहीं देना पड़ेगा। आपने वसूली तो पूरी कर ली तो कैंसलेशन भी चार्जेस आपको मिल गए। दूसरा फ़ायदा जो है वो बैक को कमीशन भी नहीं देना पड़ेगा उस राइड का, वो भी आपको पैसे जो है बच जाएंगे। और जो तीसरा फ़ायदा है वो ये है, जो तीसरा फ़ायदा वो ये है कि जो आपने वसूली की है कस्टमर से, वो तो एक एस्टीमेट किराया जो है बैकिया दिखाता है कि इतना किराया बनेगा, लेकिन आपने अक्सर देखा होगा किराया कम ही बनता है। जब हम राइड को एंड करते हैं तो जो वसूली ऊपर शो हो रही होती उससे कम ही किराया बनता है। तो तीसरा फ़ायदा आपको ये होगा। तो दोस्तों इस तरह करने से आपको जो है फ़ायदा होगा। तो ये एक अपडेट थी मेरी तरफ से, जिन भाइयों को नहीं पता। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।